नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज और मैं हूं आपके साथ प्रिया अधिकारी और आप देख रहे हैं हमारा खास शो खबर दिन भर। इसमें हम आपको बताएंगे बिहार और झारखंड की बड़ी खबरें। तो रुक करते हैं हेडलाइंस की ओर। tej pratap ने बाबानगरी में किया जलाभिषेक, कहा-भगवान से मांगा बिहार और झारखंड में बदल जाए सरकार। डीप बोरिंग पर सख्ती से लगाई जाएगी रोक, सरकार ला रही नई पॉलिसी। एसएसपी को फोन कर किया सरेंडर, 26 जुलाई से फरार था दरोगा। बिहार में बाढ़ का सितम अभी भी जारी, मरने वालों की संख्या 127 पहुंची। बिहार के 40वें राज्यपाल बने फागू चौहान, ली पद और गोपनीयता की शपथ। देर रात देर रात मची अफरातफरी में दर्जन भर कांवड़िए बेहोश, कई चोटिल। युवक और युवती को मिली प्यार करने की सजा, दोनों के हाथ बांधकर गांव में सरेआम घुमाया। झारखंड के चतरा में दिनदहाड़े बैंक डकैती, 23 लाख रुपए ले भागे हथियारों से लैस डकैत। बिहार के मधुबनी में पत्रकार को मारी गोली, पुलिस ने माना शराब माफिया के खिलाफ खबर लिखने का नतीजा। अब खबरें विस्तार से। बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने सोमवार को देवघर में करीब 12 बजे जलाभिषेक किया। जलाभिषेक के बाद संवाददाताओं से बात करते हुए तेज प्रताप ने बिहार में बाढ़ के सवाल पर कहा कि बाबा से वो मांगने आए हैं कि जल्द वहां पर सब कुछ ठीक हो जाए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार के साथ झारखंड में भी सरकार बदलनी चाहिए। देवघर में भीड़ को देखते हुए सरकार की व्यवस्था पर सवाल पूछने पर तेज प्रताप ने कहा कि इस मामले पर झारखंड की सरकार पूरी तरीके से फेल है। अब बढ़ते हैं आगे। राज्य में ग्राउंड वाटर के बेहिसाब दोहन को लेकर सरकार पूरी तरह से गंभीर और सचेत हो गई है। डीप बोरिंग पर पूरी तरीके से लगाम कसने की तैयारी जल संसाधन विभाग ने कर ली है। स्टेट ग्राउंड वाटर अथॉरिटी एक नई ग्राउंड वाटर पॉलिसी लेकर तैयार है। इसमें कई तरह से डीप बोरिंग पर पाबंदी लगाने की तैयारी हो चुकी है। राज्य में अपनी नई ग्राउंड वाटर पॉलिसी बनाने का प्रयास वर्ष 2011 से चल रहा है। केंद्र सरकार के एक्ट के अनुसार कई राज्यों में ये पॉलिसी बन चुकी है। अब बढ़ते हैं आगे। सोनारी के नवलखा अपार्टमेंट में पारिवारिक विवाद में पत्नी पूनम देवी, ममेरा भाई चंदन गुप्ता को गोली मारकर घायल करने और ममेरी सास सीमा देवी की हत्या के आरोपी निलंबित दरोगा मनोज कुमार गुप्ता ने रविवार को पुलिस के समक्ष सरेंडर कर दिया है। पुलिस के दबाव में मनोज ने बहत्तर घंटे के अंदर सरेंडर किया है। 26 जुलाई को सुबह 9 बजे गोली मारकर मनोज पैदल भागा था। घटना के बाद से कपाली में शरण लिया हुआ था। 28 जुलाई को फरार मनोज ने एसएसपी से फोन पर संपर्क किया और सरेंडर कर दिया। अब बढ़ते हैं आगे। बिहार में बाढ़ से प्रभावित लोगों की संख्या में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है।
राज्य में रुक रुक कर हो रही बारिश ने बाढ़ प्रभावित इलाकों में रहने वालों की मुसीबत बढ़ा दी है। राज्य सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार राज्य में अभी तक पिचासी लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। वहीं 127 लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है। राज्य के सबसे बुरी हालात तरह से प्रभावित जिलों में दरभंगा है, जहां अब तक 12 लोगों की मौत हो चुकी है। अब बढ़ते हैं आगे। बिहार के 40वें राज्यपाल के रूप में फागू चौहान ने आज शपथ ली है। चीफ जस्टिस एपी शाही ने नवनियुक्त राज्यपाल फागू चौहान को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। शपथ ग्रहण समारोह राजभवन के राजेंद्र मंडप मंडप में आयोजित किया गया। फागू चौहान ने उन्नीस में दमकीपा पार्टी से विधायक बनकर अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत की थी और शुक्रवार को उन्होंने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। अब बढ़ते हैं आगे। दूसरी दूसरी सोमवार पर जलाभिषेक के लिए रविवार देर रात से ही बाबा गरीबनाथ गरीबनाथ धाम में कांवड़ियों का सैलाब उमड़ पड़ा। हजारों की संख्या में आए कांवड़िया बाबा पर जल अर्पण के लिए बेताब रहे। भारी भीड़ होने के अनुमान पर रात साढ़े आठ बजे से ही जलाभिषेक शुरू कर दिया गया, लेकिन रात दो बजे के बाद शहर में कांवड़ियों की भीड़ का दबाव बढ़ गया। मंदिर से लेकर हरिसभा चौक तक लंबी कतारें लगी और बीच आगे बढ़ने की आपाधामी में दर्जन भर से ज्यादा कांवड़िए बेहोश हो गए। कई बार भगदड़ और बैरिकेडिंग टूटने की नौबत आ गई। स्थिति को संभालने के लिए भारी पुलिस बल तैनात किया गया और बेहोश कांवड़ियों को एम्बुलेंस से सदर अस्पताल भेजा गया। पौने तीन बजे छोटी कल्याणी पर भी हो हल्ला मचने से अफरा तफरी मच गई और कुछ श्रद्धालु चोटिल हुए। अब बढ़ते हैं आगे। बिहार से एक बार फिर इंसानियत को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है, जहां एक युवक और युवती के हाथ बांधकर सरेआम गांव में घुमाया गया है। न सिर्फ घुमाया गया है बल्कि दोनों को मारा भी गया है। बताया जा रहा है कि दोनों युवक और युवती अलग अलग जाति के हैं और एक दूसरे से प्रेम करते थे। ये बात गांव वालों को ठीक नहीं लगी और उन्होंने इस बात की सजा उन्हें सरेआम हाथ बांधकर पिटाई कर दी और बल्कि दोनों का ये वीडियो बनाकर उन्होंने सोशल मीडिया पर भी वायरल कर दिया। जानकारी मिलते ही एसएसपी ने तुरंत एक्शन लेते हुए ऐसी हरकत करने वाले लोगों को चिन्हित कर गिरफ्तार करने के लिए आदेश दिए हैं। अब बढ़ते हैं आगे। झारखंड के चतरा में हथियारों से लैस डकैतों के गिरोह ने सुबह नौ बजकर चालीस मिनट पर हंटरगंज थाना क्षेत्र के गोसाईडी गांव स्थित बैंक ऑफ इंडिया की शाखा में डकैती की है। बैंक से डकैत 23 लाख रुपए ले जाने में सफल रहे हैं। बताया गया है कि वहां बैंक शाखा खुलते ही अपराधियों ने धावा बोल दिया। दो मोटरसाइकिल से चार अपराधी पहुंचे और बैंक कर्मियों को कब्जे में लेकर चेस्ट से रुपए लूट कर फरार हो गए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।
अब बढ़ते हैं आगे। बिहार के मधुबनी में एक पत्रकार को अपराधियों ने गोली मार दी। हालांकि पत्रकार प्रदीप मंडल का दरभंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाज चल रहा है और उनकी स्थिति खतरे से बाहर बताई जा रही है। स्थानीय पुलिस का कहना है कि प्रदीप ने अपने अखबार में कुछ दिनों पूर्व उच्च स्थानीय शराब माफियों के खिलाफ खबरें लिखी थी और ये घटना उसी के प्रतिशोध का परिणाम है। घटना के बाद प्रदीप ने पुलिस वालों को दो स्थानीय शराब माफिया अशोक मंडल और सुशील मंडल का नाम भी बताया है, जो उनके ऊपर इस हमले के लिए जिम्मेदार हैं। पुलिस का कहना है कि प्रदीप मंडल ने विस्तृत रूप प्रदीप मंडल से विस्तृत रूप से बयान लेकर इस मामले में आरोपियों की गिरफ्तारी की जाएगी। खबर दिन भर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें न्यूज़। गूगल प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड करें NYOOOZ my city my news, जिसमें आपको मिलेंगी आपके शहर की हर छोटी बड़ी खबर। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत।